आज ही डाउटनट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone and welcome back to Doubtnut. जैसे कि आप जानते हैं, हम अपना chapter the central Islamic land को कंप्लीट कर रहे हैं। तो अब तक हमने Islam के ओरिजिन के बारे में, उसकी एक्सपेंशन और सेक्ट फॉर्मेशन के बारे में पढ़ा। इसके बाद हमने ये भी देखा था कि जब प्रॉफिट मोहम्मद की डेथ हो गई थी तो उसके बाद काफ़ी सारे खलीफाज आए जिन्होंने एक्सपेंशन किया Islam का पूरे बहुत ही बड़ी टेरिटरी पर। उसके बाद बहुत सारे एक एक करके caliphs आए और जो लास्ट कैलिफ थे ये Umayyads, ये लास्ट नहीं पर हमने हमने जो लास्ट वीडियो देखी थी उसमें हमने Umayyads के बारे में पढ़ा था। तो आज इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे the Umayyads and the centralisation polity. तो हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि बहुत सारे caliphs जब आए थे तो उनके समय पर बहुत ज़्यादा सिविल अनरेस्ट था। जो लोग थे वो झगड़े कर रहे थे, बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स थे सोसाइटी में और जो पीस थी वो बिल्कुल गायब हो गई थी। तो जब Umayyads आए तो उन्होंने पीस को दोबारा से इस्टेब्लिश किया और जो पॉलिटी थी जो एक तरह से ख़त्म हो गई थी, जो एडमिनिस्ट्रेशन था एक तरह से ख़त्म हो गया था, उसको दोबारा से कंसोलिडेट किया और जो पॉलिटी थी उसको सेंट्रलाइज किया। तो आज हम पढ़ते हैं इस डायनेस्टी के बारे में और इन इनमें जो कैलिफ थे उनके बारे में। चलिए शुरू करते हैं। The Caliphate of large territories destroyed the caliphate based in Medina and replaced it with the increasingly authoritarian polity. जो लार्ज टेरिटरीज की कैलिफेट थे उन्होंने मदीना की कैलिफेट थे उनको डिस्ट्रॉय किया। जैसे कि हमने देखा था प्रीवियस वीडियोस में कि बहुत सारे जो कैलिफेट थे उनका असैसिनेशन कर दिया गया, यानी उनको मार दिया गया लोगों के द्वारा। तो उसके बाद जो एक अथॉरिटेरियन पॉलिटी उन्होंने शुरू कर दी, वहाँ पर वो खुद की अथॉरिटी रखते थे और जो एक पब्लिक फ्रीडम थी, लोगों की जो फ्रीडम थी वो बिल्कुल ही ख़त्म कर दी गई थी। The Umayyads implemented political measures which consolidated their leadership within the Ummah. जब Umayyads आए, Umayyad डायनेस्टी जब आई तो उसमें जो हमारे जो कैलिफ थे मुआविया, उन्होंने पॉलिटिकल मेजर्स लिए कुछ पॉलिटी में और जिससे कि उन्होंने उम्मा जो पॉलिटी थी उसमें पूरी पावर को कंसोलिडेट किया और जो लीडरशिप थी उसको और ज़्यादा पावरफुल बनाया। The first Umayyad caliph Muawiya moved his capital to Damascus. आप जानते होंगे जो डमस्कस है वो प्रेजेंट डे सीरिया की राजधानी है, यानी कैपिटल सिटी है। तो उस वक्त जो मुआविया थे कैलिफ, उन्होंने अपनी राजधानी डमस्कस में बनाई।
He also introduced hereditary succession. अब उन्होंने बहुत सारे पॉलिटिकल मेजर्स लिए और एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए जिससे कि वो पूरी जो इस्लामिक लैंड की सोसाइटी थी उसमें चेंजेस लाना चाहते थे और उसमें एक पीस लाना चाहते थे। तो उन्होंने बहुत सारे चेंजेस लेकर आए। साथ में ही वो एक हेरिडेटरी सक्सेशन लेकर आए, जिसका मतलब कि जो अभी कैलिफ हैं तो उनकी आने वाली जो पीढ़ी है उन्हीं में से कोई इंसान आगे का कैलिफ बनेगा। तो ये क्या था कैलिफ बनने का हेरिडेटरी सक्सेशन का, ये काफ़ी लोगों के द्वारा एडॉप्ट किया गया, उन लोगों के द्वारा जो कि Umayyads को फॉलो करते थे। तो इसकी वजह से जो Umayyads थे उन्होंने पूरे इस्लामिक लैंड पर नब्बे साल तक अपना राज किया। तो ये जो Umayyad डायनेस्टी थी इसी में से आगे चलकर बहुत सारे caliphs आए और इसके बाद जो अब्बासिद अब्बासिद डायनेस्टी थी इसमें इन्होंने टू सेंचुरीज तक यानी करीब 200 सालों तक राज किया। The Umayyad state was not was now an imperial power based on statecraft and the loyalty of Syrian troops. जो Umayyads का स्टेट था यानी उनकी उनकी पूरी आ, उनकी कैपिटल और साथ में उनका जो पूरा इस्लामिक लैंड जहाँ पर उनका कंट्रोल था, अब वो एक स्टेट क्राफ्ट के ऊपर चलता था। स्टेट क्राफ्ट का मतलब जो आ, मतलब शासन कला, यानी पूरे स्टेट को चलाने के लिए जो भी रूल्स या रेगुलेशंस चाहिए होते हैं, पॉलिसीज़ चाहिए होती हैं, उन्हें कहते हैं स्टेट क्राफ्ट। तो पूरा जो स्टेट है वो स्टेट क्राफ्ट के ऊपर चलता था और जो सीरियन ट्रूप्स थे यानी सीरियन सीरिया के जो सोल्जर्स थे उनकी लॉयल्टी पर, क्योंकि जो सीरिया था वो कैपिटल था, डेमेस्कस कैपिटल था Umayyads का, तो वहाँ पर जितने भी ट्रूप्स थे वो सभी लॉयल थे to the Umayyads. There were Christian advisors in the administration as well as Zoroastrian scribes and bureaucrats. तो यहाँ पर हमने एक डाइवर्सिटी देखने को मिलती है कि जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन था वहाँ पर क्रिश्चियंस भी हुआ करते थे, क्रिश्चियन एडवाइजर्स हुआ करते थे और जो ब्यूरोक्रेट्स थे उनमें ज़ोरास्ट्रियन स्क्राइब्स भी होते थे। स्क्राइब्स मतलब वो लेखककार होते हैं जो कुछ लिखते हैं, रिकॉर्ड्स को रिकॉर्ड करते हैं। The Umayyads always appealed for unity and suppressed rebellions in the name of Islam. अब हम देखेंगे कि यहाँ पर बहुत सारे रिबेलियंस तो हो ही रहे थे, सिविल वॉर भी हो रहे थे। तो जब Umayyads ने ये डिक्लेयर की हेरिडिटरी सक्सेशन होगा, यानी कि जो आज कैलिफ बना है तो आगे चलकर उसी की आ, उसी के वंश से कोई और इंसान कैलिफ बनेगा। तो जब इन्होंने ऐसा डिक्लेयर किया तो बहुत सारे रिबेलियंस किए गए, विद्रोह हुए। तो Umayyads जो थे, Umayyads में जितने भी caliphs आए थे उन्होंने इन रिबेलियंस को सप्रेस किया यूनिटी के नाम पर और Islam के नाम पर। वो ये कहते थे कि जो Islam है वो हमेशा एक साथ होना चाहिए, बिल्कुल इसमें और भी ज़्यादा जो सेक्ट्स हैं वो ना बने, इसके लिए हमने ये जो फ़ैसला है वो किया है। इसकी वजह से आपको ये जो फ़ैसला है मंजूर करना पड़ेगा। During the reign of Abdul Malik and his successors, both the Arab and Islamic identities were. Abdul Malik के वक्त पर, अब्दुल अब्दुल मलिक के रेन यानी वक्त पर और उनके जो सक्सेसर थे उनके वक्त पर जो अरब्स थे और इस्लामिक आइडेंटिटीज़ इनको एम्फेसाइज किया गया। यानी जो अरब थे और इस्लामिक आइडेंटिटीज़ और Islam के बारे में बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड्स बनाए गए और लोगों को इससे अवगत कराया गया। इन सभी को काफ़ी एम्फेसाइज किया गया। The adaptation the adaptation of Arabic as the language of administration and the introduction of an Islamic coinage. अब इनके समय में जो अरेबिक लैंग्वेज थी उसे एडमिनिस्ट्रेशन की लैंग्वेज को की तरह कर लिया गया। यानी अब जितना भी प्रशासनिक कार्य होता था वो अरेबिक लैंग्वेज में ही होता था। और जो इस्लामिक कॉइन है, इस्लामिक कॉइनेज उसका इंट्रोडक्शन कर दिया गया था। अब जो जितने भी caliphs होते थे वो सभी कॉइन के ज़रिए एडमिनिस्ट्रेशन करते थे। Coins now carried Arabic inscriptions. अब क्योंकि अरेबिक जो लैंग्वेज थी वो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यूज़ की जाती थी, तो जो कॉइन इंस्क्रिप्शंस होते थे भी अरेबिक लैंग्वेज में होते थे। Abdul Malik also made the development of an Arab Islamic identity by building Dome of the Rock in Jerusalem. ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं ये एक तरह का डोम है जो कि जेरूसलम में बनाया गया बाय द अब्दुल मलिक। तो इन्होंने काफ़ी डेवलपमेंट की, जो पूरी Umayyad डायनेस्टी थी इसमें काफ़ी सारे caliphs आए जिन्होंने बहुत सारी डेवलपमेंट की एडमिनिस्ट्रेशन में, लिटरेचर में और आर्किटेक्चर में। तो इस तरह से ये जो डायनेस्टी है ये चली। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।